एक काम करते हैं एक एक पैसेंजर से कुछ कोशन पूछते हैं और देखने हैं कि उन्हें कैसी लग रही है इस बस में राइड करने का एक्सपीरियंस कि जितना भी इन्वार्मेंट के लिए फ्रेंडली चीजें हैं वो करनी चाहिए हैं गवर्मेंट को इनिसेटीव लेना चाहिए ऐसा सार वेरी वेरी कंफ़डेबल बाट डिफरेंस तक कम्यून्गेट कर सकता है कि मैटर वाला फील नहीं आरहा है? यह सर पूरा फील आरहा है मैटर जीसा ताटा मोटर्स ने इस पूरे इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने में बहुत ही ज़ादा हेल्प किये डेली गॉर्मेंट की तो उसके लिए हैट्स आफ टाटा मोटर्स गैज नॉर्मली इलक्ट्रिक बसेज ना हम सभी ने देखी है लेकिन यहाँ पर खास क्या है खास य ज़द इंफ्रास्ट्रक्चर जो यहाँ पर टाटा मोटर्स डेवलप कर रहा है वो काफी ज़ादा कमाल का है और बहुत ही ज़ादा बेनिफीशल है एक बेसिकली इलक्ट्रिक बस का एको सिस्टम डेवलप करने के लिए यह एलक्ट्रिक बसेज एंड चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर टाटा मोटर्स की स्मार्ट सिटी मोबिलिटी सॉलुशन का पार्ट है एक्सपर्ट की माने तो येर 2030 तक इंडिया जैपैंग को ओटेक करके एशिया की सेकिंड लाज़ेस्ट एकॉनमी बनने का पूरा प मुंबई एंड एहमदबाद जैसे सिटी में भी डेवलप किये हैं जिसकी वज़िससे करेंटली इंडिया में 650 से भी जादा इलक्ट्रिक बसेज टार्टा मोटर्स की हैं क्योंकि यह जょ बसे हैं कम प्राइश में जादर साथ किलू मिटर करने के पर help तो करते हीं लेगिन सãoथिशल यह बसेज वह एंवर्मेनेंटल फ्रेंडी भी है तो एक काम करते हैं, क्विक टॉर लेते हैं Tata Motors की इलेक्ट्रिक बस का और देखते हैं कि क्या-क्या फीचर्स आपको यहाँ पर मिल जाते हैं यह आपको normal halogen headlands मिलते हैं उसी किसार right side में आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको मिल जाते हैं इंडिकेटर जो की अगें bulb की form में दिये गए हैं अगर windshield की बात करें तो windshield का area यह glass area जो बहुती massive है इस वज़े से driver को व्यू आता है प्रापर रोड का वो काफी जादा अच्छा आता है और फिर भी in case अगर आपको किसी तरह का blind spot लगे ना तो यहाँ पर आपके पास कुछ blind spot mirrors दे दिये गए जैसे कि आप यह चेक आउट क bus भी देखी होगी या ic engine वाली buses भी देखी होगी जो कि काफी टाइम से हमारे डिली में चलती आ रही है green color की और red color की लेकिन वाली जो buses है वो all electric नहीं है यह वाली जो particular buses बनाई है Tata Motors ने यह electric buses बनाई है अच्छा front profile की बात करते है एक बार और तो यहाँ पर आप देख सकते Tata का massive logo आपको मिल जाता है और जायर सी बात है आपको wipers मिलेंगे जैसे कि आपको normal cars में मिल जाते हैं बट फरक इतना ही है कि यह जो bus है यह low floor bus है इस वज़े से मेरी height के साब से wipers काफी जादा नीचे लग रहे है और यह bus भी जो है उसकी height बहुत जादा है यहाँ पर नही height की तो height आपको इसलिए जादा लग दे होगी कि ऊपर आप देखेंगे ना तो यहाँ पर AC की प्लेश्मेंट की गई है और साथेज़त गई इसमें जो battery pack आपको मिल जाता है उसका थोड़ा सा part आपको ऊपर भी मिलता है कैसे वो चीज मैं आपको बताऊंगा जब मैं इसक exclusive है आपके electric vehicles के लिए क्योंकि आपने देखा होगा कि non electric buses जो आती है वो आपको green color में आती है और एक आती है red color में अगर यह emergency exit की बात करें तो यह देख सकते हैं काफी बड़ा glass panel आपको मिल जाता है यह जो है वो इसका emergency exit है कैसे है यह अंदर से मैं आपको दिखाऊंगा ए होना ही होना है 22.5 इंच का यहां पर आपको diameter मिलता है wheel का front में आपको मिल जाता है disc brakes और rear में इसमें आपको drum brakes ही मिल जाते है अचा battery pack जो है वह बहुत जाद important role play करता है तो चले एक बार पीसे जाके देखते हैं कि battery pack कहा मिलता है आपको इसमें आपको total 4 battery pack मिलते है इच battery pack 100 kWr का है यानि कि total 400 kWr का यहां पर आपको पूरा battery pack मिल जाता है दो तो यहां पर आपने देख लिये और दो कि यह गए इसके top पे place जो की काफ़ी दादा अच्छी है बैटरी पैक हमने जान लिया कितना है लेकिन चार्जिंग की फैसिलिटी देखना भी ज़रूरी है न तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारी Tata Motors की DTC वाली बसे यह अब चार्ज हो रही है और मज़िदार बात यह है कि Tata Motors ने इस पूरे इं पर मिल जाते हैं तो टोटल यहाँ पर आपको 400 kWh का बैटरी पैक मिल जाता है और चार्जिंग के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पर बेसिकली दो गन को इंसर्ट किया गया है और इन दो गन को इंसर्ट करने से यहां के वकरस का कहना है कि यह जो बस है वो नियरली टू आ जोने के बाद है यही है वो वायरलस जिसे ड्राइवर कंड़क्टर तक कम्यूनिकेट कर सकता है इसे वायरलस को प्लेस करते है यहां पर सीट बेल्ट जो है वो मैंने अल्लेडी लगा दी है क्योंकि सेफटी जो है वो प्राइम फोकस होना चाहिए मारा अज़ा सीट कैसी क के लिए पितिंग अपको मिल जाती है और यह बहूत ज़ाओर है इसका होन और यहां पर इसका सीट है उम्हद सबसे करा पर इवर को चीज़ांगोर कि अब श्युक्त बहुत चक्क करता हूं अचा close कैसे करना है, close इसी बटन से, यह मैंने बटन प्रेस किया, और यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह जो है, वो दोर बंद हो चुके है, D mode, N mode, और यह है reverse mode, D मतलब drive mode, N मतलब neutral, और R मतलब reverse, अभी जो गाड़ी है, यह है, neutral पर यहाँ पर आप देख सकते हैं, MID पर, जै यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि यह जो है, वो बस आप completely ready है चलने के लिए, जैसी मैंने brake प्रेस किया, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ready to drive आ गया है, यह मैने accelerator प्रेस किया, और बस आराम से चलने लगी है, कुछ इस तरह से, anyway, अभी हम इसको छोड़ देते हैं, और यहा यहाँ पर अभी इसकी जो battery percentage है, वो बहुत जादा कम नहीं हुई है, range कितनी दिखा रहा है भी है, दिखा रहा है कि 258 km से यह भी drive हो सकती है, अगर हम इसे normal species से drive करें, odometer पर देख सकते हैं, reading और trip पर भी आप देख सकते हैं, आपको जैसे normal cars में reverse parking camera होता है, उसी तरह से य बटन को प्रेस करते हैं, देखते क्या होता है, अच्छा यह सुन सकते हैं, आप काफी सारे अलग-अलग यहाँ पे आपको safety instruction मिलती है, यह बटन प्रेस करता हूं में, तो बहुत जादा premiumness भी है कही नगई इस बस में, और मज़ी की बाद तो ही है कि all electric की form में है, तो वो अच्छी लगती है, क्योंकि यहाँ पे कोई भी noise नहीं आती है, engine की heating होती ही नहीं है, क्योंकि यहाँ पे engine है ही नहीं, motor यहाँ पे engine की जगहाँ है, basically हमें motor मिलती है, तो all electric होनी के वज़ी से, eco-friendly तो ही है, लेकिन साथी-दर silent भी है, यह जो वास है, 35 plus D-seater है, और साथी- भार जो है, वो coffee जादा heat है, तो इस वज़े से हमने सोचा कि पहले interior से शुरुआत करते हैं इसके, यहाँ पे आप देख सकते है, grab handles आपको मिले जाते है, और मजी की बाद तो यहाँ पे safety click camera भी आपको दिया गया है, यह आप देख सकते है, एक CCTV camera आपको दिया गया है, तो जो कि low floor bus है, तो इस वज़े से देख सकते है, floor जाए, वो coffee जादा low है, anti or exit करना बहुत जादा simple task है, यह जो glass area है, यहाँ पे आप देख सकते है, ladies लिखा हुआ है, तो यह particularly ladies के लिए बनाएगी यह वाली seat, आचा गाईस, यहाँ पे एक button मिलता है, चलिए इसे प्रेस करते देखते हैं, देखते हैं, तो यह जैसी मैंने प्रेस किया, आप देख सकते है, please stop the bus indication आ गई है, तो इसका मतलब यह है कि यह जो button है, वो एक emergency button है, जैने कि passenger और जो है, वो easily communicate कर सकते है, इस button के तुरू driver को बता सकते है, उनके उतरने का आप समय आ गया है, एक काम करते है, quickly इसके driver से मिलते हैं, और उनसे पूछते हैं कि bus कैसे उनके लिए helpful रही है, अगर हम CNG bus से specially इसे compare करें तो, तो guys इस bus के driver राम भाई है, तो राम जी पहले तो thank you so much for joining us, और राम जी मुझे यह बताएगी, यह bus जो है, वो कैसे अलग है, पुरानी वाली CNG bus के comparison में, पहले तो अच्छा आप एक दिन में कितना से यूज करते हैं या कितना ट्रैवल कर लेती है बस पूरा जैसे अब हमने फुल चार्ज करी, फुल पे वैसे capacity 200 पलस की है, दिल्ली का traffic देखके, एक चक्रमा मतलब एक duty करनेक बाद फिर भी बैटरी 50 60 बच जाती है, तो जो हमारा किलोमे आपको यहां पर charging facility मिल रही है, charging station मिल रही है, यह कैसे मिल रहा है पूरे दिल्ली में आप यह बताओ बहले तो मुझे, charging station अच्छे है, best है, और connective बी जल्दी होती है, बैटरी चार्ज भी जल्दी होती है, अगर सपोस मानते हैं, अगर बैटरी चार्ज में 20 परशंट है, 20 परशंट बैटरी चार्ज करते हैं, एक गंटे में फुल, बाइवन बाइवन बस लगती है, एक बार में 20 गाड़ी फीरी हो जाती है, अब यह मायापूरी बस डेपो में है, जहां पर इलक्रिक बस का charging आप स्टेशन देख सकते हैं, बहुत ही जादा लगाए गये हैं, औ बहुत बढ़ा लग रहा है, एक तो यह बसे काफी साइलेंट है, इन्वार्मेंट फ्रेंडली है, और जो हमारा दिल्ली का पुलूशन था, उसको थोड़ा सा कम कर रही है, सदिको पहले जो बसे थी, वो सीनजी वाली बसे थी, एक तो वो सोर बहुत जादा करती थी, ठीक पता भी चल रहा है, यह बस में बैटे हैं, ऐसा लग रहा है कि प्लेन में बैटे हैं, अज़का इस डिल्ली में अगर बात करें, ट्रैफिक ही तो ट्रैफिक यहां पर काफी जादा रहता है, लोग जादे अब बसे को छोड़ के मेट्रों में ट्रैवल करना जादा पसंद इसकी बैश्टा मुझे बहुत अच्छी लग रही है, तो फीचर्स कैसे लग रहे हैं आपको टाटा मोटर्स की बस अच्छा लग रहा है, देखने में, सर पाले बेर बैसंदे अलग है, बहुत कुछ अलग है इसमें, बिसिकली मेटर वाला फील आ रहा है, यह सर पूरा फ किलोमेटर जो चल जाती है उसकी वज़े से स्टेट गवर्मेंट को काफी ज़दा इससे फायदा होता है अब आप मुझे नीचे ते कॉमेंट्स बताई कि कैसी लगी आपको यह और अलेक्ट्रिक बस और क्या आपने बेसिकली टाता मोटर्स की इससे पहले कोई अलेक्ट्रि हो कि कैसी है नीचे जँ wiringता आपको कि वहँएक्रॉश को ईया हो फॉजएक्रॉइट इससादरी लकर देट को करो नानलेक्ट्राज राफका मोट झाल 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 झाल